हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल आज मैं आपको आप मुल के फंदे किस तरह से उठाते है जिन्ट हाफ से अर्टर में वह बताऊंगे यह मैंने एक साइट से बना लिया इस तरह से इस तरह से और इसका second दूसरा पार्ट है तो उसके लिए हम क्या करेंगगे सबसे पहले तो मैने फंदे उठा लिया है दो नेडल में उठाए एक का ग्याप दिया दो में और एक का ग्याप दिया इस तरह से मैंने पूरे 120 फंदे उठा लिया है यह साइट से 9 इंच आर्म हु तो एक करके दीवी थी उस तरह से यह हमने पूरा बना लिये अब इसमें हम एक मैनुल सिलाई लगा लेंगे हाथ से कि मशीन से लगाते है तो यह थोड़ा यहां पर अटक जाता है कई बार तो इसलिए मैं हाथ से लगा रहें एक सिलाई इस तरह से मैं इसको कंप्लीट करने के गाद आपको दिखाते हैं इस तरह से मैंने एक यह सिलाई लगा लिया और मिझे अब 20 सिलाईयों का बोड़ बिनाना को डबल करके 10 सिलाईयों करें जाएगा तो अब भी कि मुझे इसमें यह दूसरे कलर भी उस करना है तो सबसे पहले मैं इसमें लगा लोगे 13 सिलाईयों एक तो यह हो गई है और इसको मैंने साथ नंबर पर सेट किया हुआ है अगर आप कुछ इस तरह से बंद किया हुआ अगर इस तरह से बंद करना हो तब हम इसको राइट साइड अपने साइड रखेंगा और लेफ्ट साइड जो है मेशीन के लेकिन अगर आप ऐसी इसको नॉर्मली बंद करके फिर यहां पर सिलना चाहा हो जैसे यहां से बना के यहां पर नॉर्मली सुई से सिल देते है तब आपको इस तरह से अटेश करना है कि यह इसकी जो उल्टे साइड है वो हमारी साइड आए लेकिन मैं इसको सुई से जैस सुई देखे अब मुझे नहीं नहीं अब मुझे रड़ को धावा लबाना है ते रड़ को धागी के मुझे एक सिलाई लबानी है इस तरह से अब दोस लाई हैं जो अब ब्लैक कला के दागे की लगाने हैं अब फिर से एक रड़ दागे की लगाने है अब फिर से एक रड़ दागे की लगाने है अब तीन सिलाईया इसी दागे की लगाने हैं फिर से तो हमारी थर्टेन पहले हो गई थी त्री अब इसकी लगाएंगे शिक्स्टीन और फॉर ये हो गई विर टुवन्टी सिलाईया हो गई है इस तरह से हमारी इवान जब हमारी ये दूसरी सिलाई कंप्लेट हो जाएगी तो इससे पहले अब हमारी लास्ट सिलाईया है इसमारी गैरेज को भी नुए नंबर पे सेट कर लेंगे और यहां से फंदा उढ़ाके जाहां कर जाएंगे अब इसको कंप्लेट करने के बाद को दिखाते हैं यह इस तरह समय आपकर देखाते हैं यह इस तरह समय आप करते हैं अब इसमें एक सी लाई लगांगे रहा हुआ है अब इसको में यह मेर कंप्लेट हो गया बोड़ाब इसको में वेस्ट धागे में निकाल लूँगे क्मार खंद टूपी कि ल्म में पहके ग soften बोड़ाब कि वेस्ट रहा हुआ है यह अधे अगया है से टिलग कोlezा हो आपए है अब अगि कोला ख़त से एक सा Puesya कोको खड़ता है एस्टरसे एस्टरसे इस्टरसे निकाला नेडर कुशके अंदर से इस तरह से फिर जो हमारा पीछे वाला फंदर इस्टरसे रखके आगे वाले फंद्रे में फिर से वेस्ट अगयाओ को अटा की फिर सिश्टर से निकाल देंगे इस तरह से जो पीछे वाला फंदे था उसमें इस तरह से डालके और फोल्ड करते हैं यहां पे जब बनाऊगे तो यह ध्यान अपने कि यह फंदे जहां से आ रहे हैं हम उनको यह वहीं पे इस तरह से सिले नेडल से नहीं तो वह तिर्चा हो जाएगा बॉर्डर तिर्डर आएगा इस तरह से यह था थार श। झाल झाल इस तरह से आए गई है इस तरह से में इसको कूरा कम्प्लीट कर लेते हूं अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक और शेर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब परें थैंक्यू झाल झाल झाल